UAE में लहराएगा भगवा ध्वज। मंदिर बनकर हुई तैयार। यूएई की राजधानी अबू धाबी में बीएपीएस स्वामी नारायण मंदिर बनकर कर तैयार हो गया है। अब बस मंदिर में घंटों की आवाज गूंजेगी। 14 फरवरी, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा और उद्घाटन में शामिल होने अबू धाबी पहुंचेंगे और 18 फरवरी से मंदिर के द्वार आम जनता के लिए खोल दिए जाएंगे। मंदिर की विशेषताओं की बात करें तो इस मंदिर की भव्यता देखते ही बनती है। मंदिर को ऐसे डिजाइन किया गया है कि जो एक बार देखे वो देखता ही रह जाए। 700 करोड़ रुपए की लागत से बना ये मंदिर भारतीय प्राचीन मंदिर निर्माण शैली का अद्भुत उदाहरण है। 27 एकड़ में फैले इस मंदिर को बनाने में राजस्थान से अबू धाबी तक गुलाबी बलुआ पत्थर पहुंचाया गया था। इन पत्थरों पर भीषण गर्मी का भी कोई असर नहीं होगा। अबू धाबी का ये हिंदू मंदिर एशिया का सबसे बड़ा मंदिर होगा, जिसकी ऊंचाई बत्तीस आर नाइन मीटर, लंबाई उन्नासी छासी मीटर और चौड़ाई मीटर है। इस मंदिर को पूरी तरह बनाने में 18 लाख ईंटों का प्रयोग किया गया है। बीएपीएस संस्था के नेतृत्व में बने इस मंदिर में सात शिखरों का निर्माण किया गया है, जिसके हर शिखर में देवी देवताओं की आकृतियों को उकेरा गया है। इतना ही नहीं, मंदिर के बाहरी हिस्से में छियासी घंटियां लगाई गई हैं, जिससे इस मंदिर भव्यता अलग ही दिखती है। साथ ही मंदिर के अंदर पत्थरों पर जो नक्काशी की गई है, उसमें रामायण और महाभारत के साथ साथ हिंदू धर्म ग्रंथों और पौराणिक कथाओं का भी वर्णन किया गया है। बहरहाल, ये मंदिर न सिर्फ आस्था का केंद्र बनेगा, बल्कि सौहार्द और सामंजस्य के प्रतीक के रूप में भी जाना जाएगा।